अस्सलाम वालेकुम, hello everyone, welcome to A's recipes. आज हम बनाएंगे spicy chicken pasta, वो भी desi style में। बहुत ही डिलिशियस रेसिपी है। अगर आपने अभी तक ये ट्राई नहीं किया है तो ज़रूर ट्राई करें। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक पॉट को हम गर्म होने के लिए रख देंगे, दो से तीन लीटर पानी भर के। मीडियम हाई हीट पर दो टेबलस्पून उसमें हम भर के ऐड करेंगे सॉल्ट, दो टेबलस्पून उसमें ऐड करेंगे हम ऑयल का और इसको अच्छे से स्टर कर लेंगे। पानी को अच्छे से स्टर करने के बाद हम उसमें बॉयल आने देंगे। जब पानी में बॉयल आने लगे तो अब इसमें हम ऐड करेंगे 400 ग्राम्स pasta. मैं एल्बो pasta यूज़ कर रही हूँ। अब इसे हम अच्छे से क्विक मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद अब हम इस जब पानी बॉयल होने लगे तो हम one third cup pasta water अलग कर लेंगे। pasta को हम आठ से नौ मिनट सॉफ्ट होने तक पकाएंगे और इसको हम स्ट्रेन कर लेंगे और pasta में हम थोड़ा सा ऑयल ड्रिजल करेंगे ताकि वो आपस में ना चिपकें और अलग-अलग रहें। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। एक पैन को मीडियम हाई हीट पर गरम करेंगे, उसमें ऐड करेंगे वन थर्ड कप ऑयल। अब एक हम छोटी प्याज स्लाइस की भी ऐड करेंगे और तीन मिनट के लिए उसे ट्रांसलूसेंट पिंक होने तक सौटे करेंगे। अब उसमें ऐड करेंगे one tablespoon ginger garlic paste और उसे दो से तीन मिनट फ्रेगरेंट होने तक यानी खुशबू आने तक सौटे करेंगे। अब हम ऐड करेंगे दो chicken breast thinly sliced और पाँच से छः मिनट के लिए इसको हम सौटे करेंगे। जब चिकन वाइट कलर हो जाए तो उसमें हम ऐड करेंगे हाफ टी स्पून या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट यानी कि नमक, वन टीस्पून ऐड करेंगे ब्लैक पेपर और अब हम ऐड करेंगे उसमें वन टेबलस्पून टिक्का मसाला पाउडर और इन तमाम स्पाइसेस को चिकन के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे वन टीस्पून चिली फ्लेक्स, ये ऑप्शनल है। अब हम एक छोटे साइज़ का टमाटर चॉप किया हुआ ऐड करेंगे और इसे तीन से चार मिनट तक के लिए सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। जब टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटी शिमला मिर्च स्लाइस की हुई, बारीक स्लाइस की हुई शिमला मिर्च ऐड करने के बाद उसे हम दो मिनट के लिए सौटे करेंगे। सब्जियों को हम हाई हीट पर पकाएंगे। हंड्रेड ग्राम्स मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बारीक स्लाइस कैबेज और एक छोटी हरी मिर्च चॉप की हुई और दो से तीन मिनट तक के लिए हम इसे पकाएंगे। अब इसमें ऐड करेंगे तीन tablespoon sweet chilli garlic sauce, दो टेबलस्पून सोया सॉस ऐड करेंगे, लाइट सोडियम, दो टेबलस्पून इसमें ऐड करेंगे हम केचप के और केचप ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे।
मिक्स करने के बाद इसमें हम one third cup pasta water add करेंगे, जो हमने पहले से अलग किया था, और दो टेबलस्पून इसमें ऐड करेंगे वाइट विनेगर के, और इसको हम दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे ताकि ग्रेवी थिक हो जाए। जब ग्रेवी थिक हो जाए तो हम अपना pasta ऐड करेंगे। pasta ऐड करने के बाद हम ग्रेवी के साथ pasta को अच्छे से मिक्स करेंगे। जब तमाम pasta अच्छे से मिक्स हो जाए तो हम चूल्हा बंद कर देंगे। हमारा desi style spicy chicken pasta serve करने के लिए बिल्कुल रेडी है। आपको अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। कमेंट सेक्शन में बताएं आपको रेसिपी कैसी लगी। Thanks for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।